नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewzWorld India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा है कि कोरोना काल में ऐसा कोई जोखिम नहीं लेना चाहिए कि हरिद्वार वुहान या मरकज बने। यही सोचकर केंद्र सरकार ने गाइडलाइन जारी की है। CM ने कहा है कि हमारी पहली प्राथमिकता कोविड से लड़ाई को लेकर है। एक बार कुंभ के दौरान महामारी फैल चुकी है जिसमें हजारों लोग मारे गए थे। भारत ने कोविड महामारी पर नियंत्रण को लेकर विश्व में कीर्तिमान स्थापित किया है। यही सोचकर भारत सरकार ने गाइडलाइन जारी की है ताकि कुंभ संक्रमण का कारण ना बने। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत के आदेश पर सरकार आपके द्वार के तहत रुद्रपुर के गांधी पार्क में एक बहुउद्देशीय शिविर का आयोजन किया गया, जिसके अंतर्गत आम जनता की समस्याओं को लेकर विभिन्न विभाग अपना स्टॉल लगाकर जनता की समस्या सुन रहा है और मौके पर उनका निस्तारण भी कर रहा है। वहीं जिलाधिकारी रंजना राजगुरु ने बताया कि शिविर के अंतर्गत सभी विभागों ने अपने स्टॉल लगा रखे हैं और जनता की समस्याओं का तुरंत निस्तारण भी किया जा रहा है। उत्तराखंड सहित रुद्रपुर में कोरोना टीकाकरण जारी है। आज ऊधमसिंह नगर जिले के 7 केंद्र रुद्रपुर, किच्छा, सितारगंज, खटीमा, काशीपुर, जसपुर और गदरपुर में वैक्सीनेशन चल रहा है। प्रदेश में कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए स्वास्थ्य कर्मियों में उत्साह बढ़ रहा है। पहले चरण में 50,000 के लक्ष्य के 6 दिनों के भीतर 29% के अधिक स्वास्थ्य कर्मियों ने कोविड वैक्सीन लगवाई थी। 28 जनवरी को भी प्रदेश के सभी 13 जिलों में कोरोना टीका लगाया जा रहा है। उत्तराखंड में कोरोना के 85 नए मरीज मिले हैं, जबकि 3 संक्रमितों की मौत हो गई है। इसके साथ ही राज्य में कुल मरीजों की संख्या 95,826 हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी हेल्थ बुलेटिन के अनुसार राज्य के 6 जिले अल्मोड़ा, चमोली, पौड़ी, रुद्रप्रयाग, टिहरी और उत्तरकाशी जिले में एक भी संक्रमित नहीं मिला है, जबकि बागेश्वर और चंपावत में एक-एक और पिथौरागढ़ जिले में 2 कोरोना संक्रमित की पुष्टि हुई है। नेहरू कॉलोनी थाना क्षेत्र में प्रॉपर्टी डीलर राजू Boxer उर्फ राजेंद्र पुंडीर की 2 बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी। Boxer को 2 गोली लगी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई है। मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू की है। आरोपी Boxer के परिचित ने बताया कि Boxer के ऊपर भी पुलिसकर्मियों पर हमले और डकैती आदि के मुकदमे चल रहे थे। हरिद्वार में मौसम ने अचानक करवट बदल ली है, जिसके बाद ठंड लगातार बढ़ती जा रही है। ऋषिकेश में दिन की शुरुआत कोहरे के साथ हुई है, जिसके चलते कड़ाके की ठंड पड़ रही है। जॉली ग्रांट एयरपोर्ट के साथ ही डोईवाला क्षेत्र भी कोहरे के आगोश में छाया हुआ है। हरिद्वार में भी गुरुवार को ठंड से कोई खास राहत नहीं मिली है। देहरादून में मौसम साफ रहा है। और वहीं ऋषिकेश से गायब कारोबारी राजकुमार गुप्ता की रुपए के लेन देन में हत्या कर दी गई थी। हत्या के आरोप में पुलिस ने 3 हत्या आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपियों को न्यायालय में पेश किया है, जहां से उन्हें 14 दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewzWorld India के साथ। नमस्कार।